नमस्कार, अर्ली टाइम में आप सबका स्वागत है। मैं हूं राजन वैद। आप सब जानते हैं कि जो नया वेरिएंट है कोविड 19 का, जि-, जिसे हम ओमिक्रॉन भी कहते हैं, उसको लेकर काफ़ी मिथ हैं, कंफ्यूजन है। मिथ इस बात का है, क्या ये माइल्ड है या ये वैसा ही है जैसा डेल्टा वेरिएंट था, और कंफ्यूजन इस बात की है क्या एस ओ पीज़ का हम पालन करना बहुत लाजमी है। इन सभी मिथ पे जो है आज हम जो है रोशनी डालेंगे। हमारे साथ senior doctor doctor Vishal Tandon मौजूद हैं। सर, बहुत स्वागत है अर्ली टाइम में। सबसे पहले ये जो मिथ है लोगों में कि ये माइल्ड है या डेल्टा वेरिएंट की तरह काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, क्या कहना चाहेंगे उनको?
देखें, देखें दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें मैं बोलना चाहूँगा। इस समय अगर आपने देखा होगा, हर दूसरा तीसरा आदमी जो जम्मू में या ज-, अ, जम्मू कश्मीर में वो कॉमन कोल्ड की तरह मैनिफेस्ट कर रहा है, राइट। तो मैं मिथ की बात आपने की, बड़ी अच्छी बात आपने, अ, बोली है। ये लोगों में जो ये, अ, विडंबना है कि मुझे नहीं वायरस ही हुआ है, माइल्ड है तो मुझे डरने की ज़रूरत नहीं। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखें, ओमिक्रॉन का जो करैक्टर है, अगर हम इसको ओमिक्रॉन ही मान रहे हैं तो उसका करैक्टर ये है कि it is thirty time more transmissible. तो ये उतनी तेज़ी से फैलेगा और आप देख भी रहे हैं जो, अ, रिसेंट ट्रेंड है। तो मैं तो अपनी जनता से आपके माध्यम में ये एक बड़ा प्रमुख मैसेज देना चाहता हूँ कि आपको अगर कोल्ड आया तो आप सिंपल लक्षण जो हैं, बुखार, ज़ुकाम, खांसी, गले में दर्द, पर्टिकुलरली स्टार्ट यहाँ से होता है, स्क्रैची थ्रोट के साथ स्टार्ट होता है, डायरिया, ठंड, ठंड लगने के जैसे सिम्टम्स होते हैं। तो इमीडिएट पहले अपने आप को आइसोलेट कर लें। फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस मैं कहूँगा any viral infection right now इस पीरियड में जिसमें थर्ड वेव का जिसने दस्तक दे दी, इसको आप ये अज्यूम करें कि ये कोविड है तो भी बचाव कर पाएंगे अपना भी और अपने नियर वंस का, डियर वंस का भी। क्योंकि अगर आप अपने को इमीडिएटली आइसोलेट कर लेते हैं, पहला स्टेप तो आपका ये होना चाहिए आप अपने आप को आइसोलेट कर लें, अलग कर लें बूढ़ों से, बुज़ुर्गों से, बच्चों से, अपनी फैमिली मेम्बर से, लव वन से, फिर इमीडिएटली अपना टेस्ट करवाएं। और वो अगर आपका पॉजिटिव आता है तो उसमें दो, अगेन मैं बोलूँगा कि डरने की ज़रूरत नहीं है। डेफिनेटली ये माइल्ड फॉर्म ऑफ, अ, वेरिएंट है, माइल्ड फॉर्म से आ रहा है। लेकिन जो आपने बात कही, ये कभी-कभी ये चीज़ पॉसिबल है, अ, अ, कि इसमें डेल्टा के साथ मिक्स इन्फेक्शन आए। सेकंड चीज़ ये भी पॉसिबल है कि कोई वनरेबल ग्रुप होगा जिसकी इम्यूनिटी कंप्रोमाइज़ होगी, कोई कैंसर का मरीज़ है, कोई कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स पे है, कोई लॉन्ग डिजीज़ का मरीज़ है, किडनी का डिजीज़ है, का पेशेंट है। तो ये सारे पेशेंट जो हैं they are the vulnerable group. तो आपकी वजह से कहीं वो, अ, जो जन हैं जो हाई रिस्क, अ, कैटेगरी में है वो कहीं चपेट में ना आ जाए। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपकी एक दायित्व बनता है। तो मैं यही बोलूँगा कि अगर आपको कॉमन कोल्ड की तरह कोई भी मैनिफेस्टेशन होती है, आप ड्यूटी बाउंड हैं कि आप पहले अपने आप को इमीडिएटली आइसोलेट करें, उसको छुपाएं ना, गेट your self tested. और टेस्ट करने के बाद जैसे ही आपको पता लग जाता है कि आपका स्टेटस क्या है और अगर वो कोविड पॉजिटिव स्टेटस आता है तो आप इमीडिएटली जो है अपने डॉक्टर से संपर्क करें।
और इस दौरान आप अपनी ऑक्सीजन सैचुरेशन मॉनिटर करें। इसमें मैं दो चार जनता को बातें बताता चलूं। सबसे पहला मापदंड आपका रहेगा कि आपकी ऑक्सीजन सैचुरेशन कभी भी 90 से नीचे नहीं जानी चाहिए। वैसे तो 93 मार्क रखा है माइल्ड माइल्ड डिजीज़ को क्लासीफाई करने का, लेकिन 90 तक आप आप घर में ही बने रहें, कोई दिक्कत नहीं है। अपने डॉक्टर से लेकिन बने रहें। दो तीन चीज़ें जो हम गलतियाँ करते हैं वो ना करें। Simple anti allergic cold remedies जो होती हैं, बुखार की दवाई है वो ले लें ज़्यादा से ज़्यादा। एंटीबायोटिक का बड़ा ज़्यादा रोल इसमें है नहीं। हाँ, एंटीबायोटिक अगर आपका फीवर बड़ा हाई ग्रेड है, आपका फीवर टूट नहीं रहा है, तब एंटीबायोटिक सुपर इन्फेक्शन का कोई साइन दिख रहा है तो एंटीबायोटिक आप अपने डॉक्टर से पूछ के लें। स्टेरॉइड भी जो है अपनी मर्ज़ी से लोग ले लेते हैं, वो गलत है। स्टेरॉइड का भी एक स्पेसिफिक इंडिकेशन है, यूजुअली ये six to seventh day of infection, वो भी तब अगर आपकी इन्फेक्शन कर्टेल नहीं हो रही। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। डॉक्टर अब सेल्फ मेडिकेशन ना करें, आप अपने डॉक्टर से सलाह लें। मुझे नहीं लगता कोई भी डॉक्टर आपका जो फैमिली डॉक्टर है, पर्सनल डॉक्टर है, इस मौके इस वे के दौरान आपको मोबाइल पे कंसल्टेशन ना दे, जहाँ आपको फ़ोन पे ही ना आपका ट्रीटमेंट कर दे। तो बड़ी बड़ी ज़रूरत होगी अगर आपको आपका ये ऑक्सीजन सेचुरेशन डिप कर रहा है, रेस्पिरेटरी रेट जो है वो बढ़ रहा है, और उसमें भी एक मैं मापदंड बोलना चाहूँगा ट्वेंटी थ्री, अगर तेईस मतलब ये 23 से ऊपर जा रही है आपकी धड़कन, रेस्पिरेटरी रेट जो है, तो भी वो एक अच्छा इंडिकेटर नहीं है। तो आपने इमीडिएटली तब अपनी हॉस्पिटल की तरफ जो है रुख करना है। तो इसलिए इसको लाइटली ना लें। ये धारणा जो आपने बोली वो गलत है। माइल्ड ये आएगा तो बड़ी अच्छी बात है, आपको एक इम्यूनिटी प्रदान करके जाएगा, लेकिन आपको इमीडिएट अपने आप को आइसोलेट करना है ताकि आपके, आपके प्यारे, आपके नियर वंस जो हैं बचे रहें और हाई रिस्क जो पब्लिक है वो इससे बची रहे।
सर, सबसे अहम जो चिंता है, सबसे बड़ी चिंता हम कहेंगे, वो लोगों को अपने बच्चों की है। उनको, उनका ये कहना है कि अभी वैक्सीन शायद जो 18 साल से ऊपर एज ग्रुप के हैं मैक्सिमम उन्होंने लगा ली है, एक डोज दो डोज लगा ली है, लेकिन जो बच्चे हैं छोटे उन्होंने अभी कोई डोज नहीं लगाई, वैक्सीन नहीं लगाई, और वो जो है जब कामकाज करके जो है लोग अपने घर पे आते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा डर इसी बात का होता है कि ये इन्फेक्शन अगर उनको उनके बच्चों तक ना पहुंच जाए।
देखिए, बच्चे जो हैं, पहले मैं बताता चलूं कि बच्चों में इसलिए डर थोड़ा कम है क्योंकि बच्चों की जो इनेट इम्यूनिटी, जो इनहेरिट अपने अंदर जो इम्यूनिटी है, वो अडल्ट एंड एल्डरली पॉपुलेशन से ऑलमोस्ट फोर टू फाइव टाइम जो है स्ट्रॉन्गर रहती है। तो उनकी जो इम्यूनिटी की सक्षमता है वो बड़ी ज़्यादा है, तो उससे बच्चों को डर जो है बड़ा कम रहता है। वो बच्चे, बच्चे इससे मतलब बड़े कम पॉसिबिलिटी है कि वो इससे इफेक्ट होंगे, नंबर वन। सेकंड, एक आईसीएमआर का डाटा रिसेंट आया था जिसने एक सीरो सर्वेलेंस स्टडी की और इवन जम्मू से भी और श्रीनगर से भी ये डाटा आया, जिसमें ये प्रमाणित हुआ था, आज से ये तीन महीने पुरानी बात कर रहा हूँ तो आज तो और बढ़ गया होगा। उसमें ये प्रमाणित हुआ कि 70 से 80 परसेंट बच्चे ऑलरेडी उनके अंदर एंटीबॉडीज़ बने हैं। तो जो आपने बात कही तो वो तो एक प्रोटेक्टिव फैक्टर है जी, उसमें क्यों? क्योंकि मैं अगर इन्फेक्टिव हुआ, मैं घर गया, मेरे बच्चे को भी एक्सपोजर हुआ तो उसके अंदर अपने आप एंटीबॉडी आए। तो ये जो सीरो सर्वेलेंस स्टडी का डाटा इंडिया में आया, पैन इंडिया का आया, ये सत्तर से पचहत्तर तीन महीने पुराना था, तो अभी तो और ज़्यादा मतलब जो है जिसको हम बोलते हैं हर्ड इम्यूनिटी जो है कम्युनिटी में आ गई है, चाहे वो वैक्सीन वैक्सीनेशन के माध्यम में आई, ये तो एक बात रही। तो बच्चों को अभी इतना खतरा नहीं, लेकिन उनकी भी प्रेजेंटेशन जो है इसी तरह आएगी, माइल्ड फॉर्म और वो जुकाम खांसी जिस तरह आता है वैसे ही आएगा।
तो उनको क्या मतलब जो दवाई है, जो दवाई क्या लेनी है उनको?
मैं दूसरी बात पे दूसरी बात दूसरी बात पे मैं आपकी पहले कंप्लीट करूंगा। वैक्सीनेशन की आपने बात की, वैक्सीनेशन प्रोग्राम जो है मैं आपको बताता चलूं कि पन, जो पंद्रह से अठारह वाला तो आपको पता है कि रोल आउट शुरू, प्रोग्राम शुरू हो गया और पच्चीस से तीस परसेंट तक तो ऑलमोस्ट हमने टारगेट जो अचीव भी किया। इवन ये एक सक्सेस स्टोरी है वैक्सीनेशन प्रोग्राम की। और ये अनुमान किया जा रहा है कि मार्च के महीने तक जो है इवन बारह साल से जो एक और श्रेणी है, बारह साल से लेकर जो अगली श्रेणी है वो पंद्रह साल तक की, ये श्रेणी में भी जो है टारगेट किया जाएगा वैक्सीनेशन प्रोग्राम को प्रोवाइड। अभी लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसको रोल आउट नहीं किया है, लेकिन जो शोध है, जो रिसर्च है, वो एक मुकम्मल लास्ट फेज़ में जो चल रही है, जिसको फेज़ थ्री बोलते हैं, तो उसमें बड़े प्रॉमिसिंग रिजल्ट्स आए हैं, तो उसमें भी रोल रोल आउट होगा। यहाँ तक बात की जा रही है कि भाई जो जो दो साल से ऊपर वाले बच्चे हैं उनको भी क्यों वंचित रखा जाए, लेकिन उसमें क्या रहता है कि जो पीडियाट्रिक पॉपुलेशन है उसमें बड़ा ही कंट्रोल्ड पॉपुलेशन, कंट्रोल्ड कंडीशंस में जो है ट्रायल्स करने पड़ते हैं। तो ये फेज़ वाइज फेज़ ही जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लान कर रही है नीचे जाने।
अभी अभी अगर किसी का बच्चा जो है वो पाँच साल का है, सात साल का है, वो पॉजिटिव आ जाता है, कोविड पॉजिटिव, तो वो पैनिक ना करे, उसके लिए क्या करना होगा?
बिल्कुल, उसके लिए पैनिक नहीं होने की ज़रूरत है। अगेन मैंने बताया मापदंड यही रहेंगे। पहले तो उनको इस कॉमन कोल्ड की तरह ही प्रेजेंटेशन रहेगी, बुखार, ज़ुकाम, खांसी, उसमें भी अगर फीवर टूट नहीं रहा तभी एंटीबायोटिक आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही लें, खुद अपनी ट्रीटमेंट ना शुरू करें। क्योंकि अधिकतर हमारी सोसाइटी में एक चीज़ देखी गई है कि मैंने अगर पहले मेरा बच्चा बीमार हुआ था आज से छः महीने पहले, तो जो डॉक्टर ने दवाई लिखी थी उस स्थिति में, उस परिस्थिति में मैं उसी को शुरू कर देता हूँ। तो इस वेव के मध्यम में, इस थर्ड वेव के मध्यम में अगर आपका बच्चा जुकाम खांसी से ग्रस्त होता है तो आप वो प्रिस्क्रिप्शन नहीं, आप अपने बेटर रहेगा कि अपने पीडियाट्रिशियन से, अपने कंसल्टेंट, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके आप ट्रीटमेंट शुरू करें। लेकिन पैनिक नहीं हो, उसमें भी माइल्ड ही फॉर्म ऑफ दवाई एंटी एलर्जिक रहती है बच्चों में, कफ सिरप आप दे सकते हैं, एंटी टसिव्स दे सकते हैं आप।
नॉर्मली नॉर्मली क्या दवाई वो ले लें?
फीवर के लिए कैलपॉल सिंपल जो वन ट्वेंटी फाइव मिलीग्राम और टू फिफ्टी अगर बच्चा आठ साल से बड़ा है तो वो दे सकते हैं। और स्टीम जो है बड़ी कारगर रहेगी, बच्चे को भाप दिलवाएं, उसमें चाहे आप इवन स्टेरॉइड का भी यूज़ करें अगर आपको लगता है कि कंजेशन बड़ी ज़्यादा है। और थोड़ी सी जो जैसे ब्रोंकोडायलेटर्स आते हैं जो, वो अगर आपको लगता है बड़ी कंजेशन है, वो तो आपको डॉक्टर के बिना पूछे भी आप अपनी ये ट्रीटमेंट जो है घर में शुरू कर सकते हैं, ये as a first line treatment. But अगर वो फीवर टूटता नहीं है फिर एंटीबायोटिक का रोल आएगा। अगर वो सात दिन से दस दिन से इन्फेक्शन कंटिन्यू ज़्यादा करती है, ऑक्सीजन डिप कर रही है, साइनोसिस है, नीला पड़ रहा है बच्चा, उसके होठ नीले पड़ रहे हैं, इस तरह के कुछ, अगर उसको सांस रुक रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बच्चे में जो साइन रहता है वो रेस्पिरेटरी रेट रहता है, वो रेट आपका तेईस, चौबीस, पच्चीस और तीस की तरफ जाने लगता है, तो that is a indicator of severe disease बच्चों में। तो इमीडिएट तुरंत जो है उस समय हॉस्पिटलाइजेशन करनी है, अदरवाइज पैनिक होने की जरूरत नहीं। मैं ये अवश्य श्योर करता हूँ जनता को, ये माइल्ड फॉर्म में आएगा और निकल जाएगा। लेकिन एक चीज़ से मैं जरूर बोलूँगा कि इसको लाइटली भी नहीं लेना है। बच्चे को ये नहीं कि आया और आपने उसको देखा नहीं, उसको आप देखें, उसको ऑब्जर्व करें। अगर माइल्ड फॉर्म है तो सिंपल होम रेमेडी से भी ट्रीट हो जाएगा, लेकिन अगर वो बढ़ती है तो डॉक्टर की सलाह लें, तुरंत डॉक्टर के कंटेक्ट में आए और डॉक्टर के हिसाब से जो है ट्रीटमेंट करें।
सर, इसके साथ साथ अभी लोगों में ये भी एक मिथ है कि इसका पीक आ चुका है, क्या ये इसका पीक आना बाकी है या आ चुका है?
देखें, आप मेरी बात से सहमत करेंगे कि ये जो रिपोर्टिंग है, आप लास्ट टू डेज़ या थ्री डेज़ का ट्रेंड देखें तो ये आज से चार दिन पहले ये आठ सौ नौ सौ जे एंड के का डाटा था, अब एकदम बढ़ के जो है पहले थाउजेंड क्रॉस किया, फिफ्टीन हंड्रेड क्रॉस किया, लास्ट टू डेज़ और थ्री डेज़ देखें it is touching four thousand now, right. So ये प्रमाणित करता है कि ये ओमिक्रॉन का ही वेरिएंट है। जो क्यों कह रहा हूँ मैं ये, और मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि थर्टी परसेंट ट्रांसमिसिबल यही यही एक वेरिएंट है। तो इस वेरिएंट को अगर एक तरफ से हम देखें कि बहुत हल्का है, बहुत माइल्ड है, पर इसका दूसरा जो पहलू है वो ये है कि ये बड़ा हाईली ट्रांसमिसिबल है। तो ये अभी पीक नहीं आई है, पीक आने आने का टाइम जो है वेरी रिसेंटली you see कि it's going to be to to take a peak. और उस पीक में हम मतलब ये अनुमान एज ए डॉक्टर अनुमान लगाते हैं कि उस पीक के दौरान एक पैनिक की पॉसिबिलिटी है, लेकिन पब्लिक को पैनिक नहीं होना। मैंने जैसे बताया, अगर उनको ये सेल्फ असेसमेंट आ जाए कि मैं माइल्ड डिजीज़ में हूँ, जो मैं आपके माध्यम से बताना चाह भी रहा हूँ, जब मैं मॉडरेट डिजीज़ में हूँ तो वो हॉस्पिटल का रुख नहीं करेंगे। तो मैं तो I I am I am as as a consultant duty bound कि हम सभी डॉक्टर्स जो हैं वो ये संदेश दें ताकि जो पेशेंट है वो सेल्फ असेसमेंट कर पाए, मैं माइल्ड और मॉडरेट में घर ही बना रहे, डॉक्टर के कंटेक्ट में रहे, और अगर सीवियर है तो तुरंत जो है हॉस्पिटल की तरफ रुख करे। नहीं तो क्या होगा, देखें।
जैसे ये पीक लेगी, जब पीक लेगी पैनिक फैलेगा, मैंने बोला थर्टी परसेंट ट्रांसमिसिबल, तो लोग जो है डर के मारे जो है हॉस्पिटल में रश करेंगे। जब हॉस्पिटल में क्राउडिंग होगी तो डेफिनेटली सिस्टम जो है
हालांकि इसमें हॉस्पिटलाइजेशन की जो है अभी इतनी ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऐसे में ये एक, एक मिथ ये भी है विशाल जी कि जिन्होंने वैक्सीन ली है उसमें युवा ज़्यादा है, उनको लगता है कि अब उनको मास्क पहनने की भी ज़रूरत नहीं है।
जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए, जो वैक्सीनेशन है, वैक्सीनेशन के बारे में मैं दो चार चीज़ें बताता चलूँ कि वैक्सीनेशन में जिस इंसान को इन्फेक्शन हुई है उसके बाद उसने डबल डोज लिया है, या ना अब मैं उसको बोलूँ जिसने ट्रिपल डोज भी लिया है, उस उसका बचाव सबसे ज़्यादा रहेगा, सबसे ज़्यादा बचाव उसी का रहेगा। उसके बाद जो कैटेगरी आएगी दो डोज वाले की रहेगी और इन्फेक्शन वाले की रहेगी, उसके नीचे जाएंगे तो एक डोज वाले की रहेगी। तो मेरा पहला संदेश ये रहेगा कि जिन्होंने किसी कारणवश ये सोच के कि कोरोना अब चला गया और अपनी वैक्सीनेशन नहीं ली, उनसे मेरा एक निर्देश रहेगा, रिक्वेस्ट रहेगी कि आप जाएं इमीडिएटली अपना सेकेंड डोज जो है लें। और अपने हेल्थ केयर वर्कर्स और एल्डरली को मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अपना थर्ड डोज भी लें, बूस्टर डोज भी लें, और वो आपको नाइन, अपने सेकंड डोज से नाइन मंथ के बाद लेना है, जो आपको मैसेज भी आएगा। नंबर एक, मैं वैक्सीन को इसलिए जोर देता हूं कि this vaccine is not a vaccine, simple vaccine, it is a vaccine to prevent death, it is a vaccine to prevent hospitalisation, this is a vaccine to prevent severe form of disease, this is a vaccine to prevent moderate form of disease. तो ये देखिए, ये एक साधारण वैक्सीन नहीं है। ये वैक्सीन अगर आप नहीं लेते हैं तो इस आपसे बड़ा कोई, मतलब उस इंसान से बड़ा मूर्ख कोई होगा नहीं, अगर वो इस संकोच में अभी भी है कि मैंने ये वैक्सीन नहीं लेनी। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं अपनी एल्डरली पॉपुलेशन को कि जाएं, अपना थर्ड डोज भी लें। और मैं अपने उन अ, सभी अ, बंधुओं से ये बोलता हूं कि अगर आपने पहला डोज पे ही सीमित है तो जाएं और सेकंड डोज लें। इसके साथ साथ एक चीज़ मैं और आपसे क्लियर करता चलूँ, जो आप मिथ की बात कर रहे हैं उसमें ये मिथ जो है कि भाई मुझे तो वैक्सीनेशन लग गई, तीसरा डोज भी लग गया, तो मुझे तो अब इन्फेक्शन होगी नहीं। कृपया इस मिथ को पहले क्लियर करें कि वैक्सीनेशन सिर्फ आपको इन चीज़ों से बचाएगी, मैंने बोला डेथ नहीं होगी, हॉस्पिटलाइजेशन नहीं होगी, लेकिन अगर आप एसओपी नहीं फॉलो कर रहे हैं, अगर आप अपना मास्क नहीं फॉलो कर रहे हैं, अपने हैंड वॉश नहीं कर रहे हैं, मैं आपके साथ बैठ के गप्पे मार रहा हूँ, चाय पी रहा हूँ, खा रहा हूँ, शेयर कर रहा हूँ प्लेस को, क्राउड में जा रहा हूँ, तो पॉसिबिलिटी है कि इवन आप थर्ड वैक्सीनेटेड भी हैं तो इस वेरिएंट से आप जो है जो है इन्फेक्टेड हो जाएंगे। तो ये गलत धारणा नहीं रखें कि मैं वैक्सीनेटेड हूँ तो मुझे, क्योंकि वेरिएंट जो है वो आपको इवन थर्ड डोज वैक्सीनेटेड के भी जो है आपको मतलब इन्फेक्ट कर सकता है। तो एसओपी ही जो है फॉलो करना सबसे कारगर, जिसको मैं बोलूँगा हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ। तो हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ अगर मुझसे पूछेंगे तो सेकंड डोज और third dose of vaccination plus SOP, ये डबल अम्ब्रेला अप्रोच बोलते हैं हम इसको। जैसे एक, एक अम्ब्रेले से बारिश का पानी आ सकता है, तो मैं दोहरा अम्ब्रेला लेके चलूं जिसमें मैं अगर वैक्सीनेटेड हूं और मैं अगर स्ट्रिक्टली अपने एसओपीज फॉलो कर रहा हूं तो मैं आश्वस्त करता हूं ये थर्ड वेव क्या, हम आने वाली वेव्स को भी जो है टर्मिनेट कर सकते हैं, डिफीट कर सकते हैं।
अच्छा, तो आने वाली वे पे मैं आने वाला था कि ये अब लोगों का ये भी है कि ये हर साल का फिनोमेना बन गया है, हर साल ये आएगा, क्या ये भी मिथ है या, या ये सच्चाई है?
देखिए, देखिए वेरिएंट जो है, मैं हमेशा एक वर्ड यूज़ करता हूँ कि viruses are the best biomedical engineers, they are the best biomedical engineers. लेकिन देखिए ये वेव्स क्यों आएंगी? अगर, अगर जनता ये भांप ले, ये समझ ले कि मैंने, अ, आपसे आपको इन्फेक्शन हुई, आपसे मुझे हो गई, मुझे मुझसे थर्ड पर्सन को हो गई, तो आपकी इम्यूनिटी अलग है, मेरी इम्यूनिटी अलग है, मेरे में वैक्सीनेशन हुई है, आप में नहीं हुई, तो ये स्वरूप चेंज करता रहेगा। ये स्वरूप तब तक, तब तक चेंज करता रहेगा जब तक हमारी हर्ड इम्यूनिटी ना बन जाए, जब तक हमारी, अ, वैक्सीनेशन प्रोग्राम कंप्लीट ना हो जाए। तो मुझे ये फ़ख्र है, ये एक सक्सेस स्टोरी है। भारत में इतना बड़ा देश है, 150 करोड़ जो हमने क्रॉस किया है, अ, as a, as a first and second dose, और हम थर्ड डोज की तरफ भी, बूस्टर डोज की तरफ भी चल पड़े हैं। तो ये
अच्छा, एक, एक सवाल सबसे अहम यहाँ मैं एक पूछ चाहूँगा पूछना आपसे कि ऐसा हमेशा देखने में आया है जो भी वायरस आता है, जब आता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, जब माइल्ड हो जाता है तो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाता है। तो आ, क्या लगता है कि ये जो माइल्ड ओमिक्रॉन को जैसे आपने कहा माइल्ड है, क्या इसके बाद ये ख़त्म होगा या स्ट्रॉन्ग कोई वेरिएंट भी हो, हो सकता है, ये म्यूचुएट कर सकता है?
देखें, देखें कुछ, कुछ जो रिसर्चर्स हैं, ये तो रिसर्च का विषय है, कुछ रिसर्चर्स ने ये बड़ा अनुमान लगाया है कि this might come as a blessing to a mankind और ह्यूमन काइंड, क्योंकि ये माइल्ड फॉर्म है। तो मैंने बताया ये माइल्ड फॉर्म में आएगा, सिर्फ ट्रांसमिसिबल बहुत ज़्यादा है 30%, तो ये ऑलमोस्ट एवरी पर्सन को टच करके जाएगा। किसी को, अ, सिम्टम्स होंगे, किसी को नहीं होंगे, लेकिन टच करके जाएगा। और शायद अगर, अ, अ, मतलब इसको पॉजिटिविटी की तरफ देखें तो मैं भी ये मानता हूँ कि शायद ये एक अच्छा संदेश है कि ये आपको टच करके जाएगा तो एक डबल इम्यूनिटी, जैसे अगर आप वैक्सीनेटेड हैं, सेकंड डोज भी थर्ड डोज भी, और इसकी इन्फेक्शन से भी आपको जो इम्यूनिटी जो है नेचुरल जो इम्यूनिटी मिलेगी, तो हो सकता है कि this might be a end of, you see pandemic and we might enter into endemic phase. ये एकदम तो नहीं ख़त्म होता है, ये एंडेमिक फेज में जाने की जो है संभावना पूरी पूरी है। ये कुछ रिसर्च निकल के आई है, लेकिन अभी इसको कहना बड़ा डिफिकल्ट होगा। ये टाइम ही बताएगा कि जो आपकी बात है वो कितनी, कि, क्या स्वरूप लेती है, ऊंट जो है किस करवट जो है बैठता है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो Dr Vishal Tondon, तमाम आपके जो मिथ थे, कन्फ्यूजन थे, हमें उम्मीद है वो कुछ हद तक दूर हुए होंगे। लेकिन सबसे अहम बात जो इन्होंने बोली है कि चाहे आपने वैक्सीन लगाई है, चाहे आपने बूस्टर डोज भी लगाया है, लेकिन इससे बचाव केवल एसओपीज़ का पालन करने से ही हो सकता है, क्योंकि शायद आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, लेकिन घर में आपके माँ बाप बूढ़े या बच्चे हो सकते हैं जिनकी इम्यूनिटी शायद स्ट्रांग ना हो। तो हमें उम्मीद है कि जो विशेषज्ञ हैं, एक्सपर्ट हैं, जो उन्होंने बात कही है आप मानेंगे। तो फिलहाल मेरे साथ इतना ही, देखते रहिए अर्ली टाइम न्यूज़।